आप सभी को नमस्ते। आज हम लोग सीखेंगे LOKOS app में CLF profile kaise entry करते हैं। इसके पहले हमने सीखा shg profile kaise entry करते हैं LOKOS में। उसके बाद वीओ प्रोफाइल kaise entry करते हैं, वीओ को कैसे टैग करते हैं, वीओ को कैसे वीओ में shg को कैसे टैग करते हैं, कैसे अनटैग करते हैं। उसके बाद मेंबर को, shg मेंबर को वीओ में कैसे जोड़ते हैं, उसका सिग्नेटरी मतलब अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, प्रेसिडेंट, ट्रेजर को कैसे ऐड करते हैं, कैसे रिमूव करते हैं, वो सब हमने देखा। अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो काइंडली जाइए, बहुत ही आसान भाषा में, सरल भाषा में उसको सिखाया गया है। और अगर अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट वीडियो आप तक पहुंचने के लिए। और घंटे का बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपसे आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अब इसमें हम आईडी और पासवर्ड डाल दिए हैं। उसके बाद जो है आपका इस प्रकार का इंटरफेस आया। इस इंटरफेस में आपको पिन चार अंक का पिन नंबर डालना होता है। इसमें हम चार अंक का पिन नंबर डाल दिए। अब जो है यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस में क्या क्या है, यहाँ पर आपका आईडी का नाम आएगा, यहाँ पर आपका लैंग्वेज आएगा, इंग्लिश बाय डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है, और हिंदी जो आपने लैंग्वेज चुना था वहाँ पर वो आपका रहेगा। यहाँ CLF का प्रोफाइलिंग होगा, यहाँ पर CLF का टास्क, यहाँ पर CLF रिपोर्ट, यहाँ CLF profile सिंक्रोनाइजेशन। एक चीज़ यहाँ देखिएगा, यहाँ पर CLF मेरा नौ है, किसी किसी का यहाँ पर जीरो होगा। अगर जीरो होगा तो क्या करेंगे वो देखते हैं। CLF अगर जीरो होगा तो हम CLF profile सिंक्रोनाइजेशन में जाएंगे। CLF profile सिंक्रोनाइजेशन में गए, यहाँ पर देखिए क्या क्या है। यहाँ पर चार टैब दिया हुआ है, approval status, upload status, complete data और मास्टर डाटा। अप्रूवल स्टेटस में क्या बताएगा कि shg, वीओ या CLF जिसका भी प्रोफाइल आपने भरकर सर्वर पर अपलोड किया है वो आपके हायर अथॉरिटी द्वारा अप्रूव अप्रूव किया गया है या रिजेक्ट किया गया है, क्या किया गया है यहाँ से दिखेगा। अपलोड स्टेटस में दिखेगा क्या कि अगर सर्वर पे आपने वीओ, shg और CLF profile जो भी डाला है वो सर्वर पे अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। कंप्लीट डाटा अभी हम लोग इसको क्लिक करेंगे और मास्टर डाटा को भी क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर क्या दिखेगा ये देखिए, क्लिक करने पर हमको जो मैं वहाँ पर मेरा जीरो CLF था, जिसका भी जीरो जीरो CLF दिख रहा है वो हट जाएगा। देखिए यहाँ पर डाउनलोड डाटा हो रहा है, ये देखिए यहाँ पर नौ CLF हमको मिला है। धीरे धीरे नाइन आउट ऑफ नाइन यहाँ पर हो जाएगा। तो सो, सो समझ लीजिए कि मेरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर मास्टर डाटा भी हम डाउनलोड कर लेंगे, फिर वापस जाएंगे CLF पे क्लिक करेंगे। CLF में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका CLF का नाम आया, यहाँ पर CLF में कितना मेंबर है ये दिखा रहा है, कितना VO है, और यहाँ थ्री डॉट है, इसको हम लोग सीखेंगे थ्री डॉट में क्या क्या है। थ्री डॉट में आपका यहाँ CLF profile है, यहाँ CLF का समरी है, यहाँ पर रिव्यू एंड अपलोड डाटा है, download mapped VO, delete CLF। एक एक करके हम लोग सब देखते हैं। CLF profile में आपका यहाँ पर पूरा CLF profile का डिटेल आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका समरी में पूरा CLF में जो जो आपने आपने भरा है वो सारा एक एक करके आ जाएगा। देखिए यहाँ पर सेक्रेटरी में जो जो है सब आ गया है, ठीक है। उसके बाद मेरा नेक्स्ट है upload and review data. Upload and review data में क्या आपने कंप्लीट किया है और क्या नहीं कंप्लीट किया है वो सारा दिखेगा। बेसिक डिटेल मेरा इनकम्प्लीट है, आपका मैपिंग कंप्लीट है, ये कंप्लीट है। उसके बाद जो है इसी मेंबर कंप्लीट नहीं है, ऑफिस बैरियर कंप्लीट नहीं है, एड्रेस कंप्लीट नहीं है, बैंक डिटेल कंप्लीट नहीं है, सिग्नेटरी कंप्लीट नहीं है, सब कमिटी कंप्लीट है। अगर सब कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर अपलोड होता है, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन पे जाके प्लीज़ अपना कमेंट दीजिएगा। Download downloaded mapped VO, downloaded mapped VO यहाँ से करेंगे तो यहाँ पर डाउनलोडेड जितना भी मैप VO है वो आ जाएगा। उसके बाद डिलीट CLF है, ठीक है। हम लोग अब क्या करेंगे, हम लोग एक नया CLF profile का entry करेंगे। ये प्लस का यहाँ साइन है, उसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक किए तो पहले आपका SHG में यहाँ पर पंचायत और विलेज आता था, VO में पंचायत आता था और CLF में यहाँ आपका ब्लॉक आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका CLF name, CLF name हम यहाँ पर डालेंगे A B C, ठीक है, हम यहाँ पर कुछ भी एक टेस्ट करने के लिए डाल दिए, आप लोग का जो CLF का नाम होगा वही डालिएगा। ठीक है, फॉर्मेशन डेट में जो फॉर्मेशन डेट आपका दिया रहेगा रजिस्टर में या फिर जो प्रॉपर फॉर्मेट भर के आएगा उसमें जो दिया रहेगा उसको डालिएगा। प्रमोटेड बाय nrlm हम कर रहे हैं, आपका जो होगा वो कीजिएगा। मीटिंग फ्रीक्वेंसी जो है यहाँ फोर्टनाइट होगा, एक मंथली, दो ऑप्शन दिया हुआ है। फोर्टनाइट का मतलब हर पंद्रह दिन में एक बार, मंथली का मतलब महीना में एक बार। फोर्टनाइट करते हैं, ए सी वन और ए सी टू होता है आपका एक तारीख और सोलह तारीख, दो तारीख हमने दिया। फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन ये जो है CLF में होता नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये नहीं दिया है। ठीक है, मेंबर ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर SHG और VO दो तरह का है। अगर आपका VO नहीं है तो SHG हो जाएगा और अगर VO है तो VO कर दीजिएगा। VO का फुल फॉर्म होता है विलेज ऑर्गेनाइजेशन, ग्राम संगठन। ठीक है, कंपलसरी सेविंग जो है यहाँ पर EC2 में होता है तो मंथली इसको कर दिए। आपका कंपलसरी सेविंग अमाउंट इसमें हंड्रेड रुपया आपका जो है वो कर दीजिएगा। कंपलसरी सेविंग इंटरेस्ट रेट, अगर हंड्रेड रुपया में कोई इंटरेस्ट रेट आपको मिलता है तो आप इसमें डाल दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इंटरेस्ट रेट जो है आपको एक सौ रुपया के ऊपर मिलता है तो ठीक, नहीं तो जीरो डाल दीजिएगा। वॉलेंट्री सेविंग, वॉलेंट्री के सेविंग का मतलब SHG में भी बताया, VO में भी बताए थे, अभी भी बता रहे हैं कि वॉलेंट्री सेविंग जैसे कि आपने अगर महीना का पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार जो भी बचाया वो आप अपना SHG, VO या CLF जिसका भी जो भी है आप देना चाहते हैं किसी को, SHG को, VO को या CLF को, तो ऐच्छिक बचत, वॉलेंट्री सेविंग का हिंदी होता है ऐच्छिक बचत, अपनी इच्छा से जो आप बचत करते हैं उसको बोला जाता है वॉलेंट्री सेविंग। यदि आपका CLF में वॉलेंट्री सेविंग होता है तो यस कीजिएगा और नहीं होता है तो नो कीजिएगा। यस कीजिएगा तो यहाँ पर वॉलेंट्री सेविंग का इंटरेस्ट रेट मांगेगा। ठीक है, हम नो करके चल रहे हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ बुक कीपर, यहाँ भी SHG VO की तरह तीन ऑप्शन दिया हुआ है। Identification of book keeper yes internal, यदि आपका बुक कीपर समूह की सदस्य है तो यस कीजिएगा और नहीं है तो यस एक्सटर्नल कीजिएगा, यदि बुक कीपर है ही नहीं तो नो कीजिएगा। फिर आइडेंटिफिकेशन ऑफ बुक कीपर में कुछ नहीं डालना है, बुक कीपर का मोबाइल नंबर भी यहाँ नहीं डालने देगा, ठीक है। ऑफिस बैरियर में आपको बारह से साठ महीना तक का ऑप्शन दिया हुआ है डालने का, तो हम चौबीस डाल दिए। चौबीस चौबीस महीना मतलब दो साल में रोटेशन होता है। Registration of C L F, C L F का रजिस्ट्रेशन अगर हुआ है तो यस कीजिएगा, यस कीजिएगा तो रजिस्ट्रेशन नंबर, नंबर मांगेगा, रजिस्ट्रेशन एक्ट किस एक्ट के तहत हुआ है और किस डेट में रजिस्ट्रेशन हुआ है वो मांगेगा। तो रजिस्ट्रेशन हम अभी नो करके चल रहे हैं। यदि नो करेंगे तो CLF का भी मांग रहा है, ठीक है, CLF का रेजोल्यूशन कॉपी मांग रहा है, तो हम CLF का इसको रेजोल्यूशन कॉपी देते हैं। हम एक ब्लैंक पेज का फोटो खींच लिए हैं। आप जो है CLF का जो भी रेजोल्यूशन कॉपी है आप उसको कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है। देखिए डाटा सेव सक्सेसफुली, जो भी मेरा बेसिक इंफॉर्मेशन था वो सारा हमने डाल लिया। अब देखिए वीओ CLF मैपिंग में मेरा डाटा ऑन होना चाहिए, इसका मतलब मेरा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, नहीं तो ये सेक्शन मेरा कंप्लीट करने नहीं देगा, ठीक है। यहाँ ग्राम पंचायत सेलेक्ट करने बोल रहा है, हम ग्राम पंचायत सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। यहाँ पर हमको कैसे सेलेक्ट कर, कैसे मैप करना है, यहाँ पर हम वीओ को CLF में मैप कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्लिक कर दिए, यहाँ भी क्लिक कर दिए, ये हम ओके कर दिए, यहाँ भी क्लिक करके ओके कर दिए, मैप। देखिए मेरा दो वीओ मैप हो गया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट में जाते हैं। नेक्स्ट में जो है यहाँ पर हम मेंबर मैप करेंगे, ठीक है। इसको मैप किए, इसको हम प्रेसिडेंट बना दिए, किस डेट से, ठीक है। सिग्नेटरी है, हाँ, किस डेट से, ये भी डाल दिए। अब ऐड इसी मेंबर कर दिए, ठीक है, ओके कर दिए। इसको रिजोल्यूशन कॉपी मांग रहा है, उसको बाद में हम देंगे, ठीक है। एक मेंबर ऐड किए, इसको हम प्रमीला देवी को कर दे रहे हैं। इसको प्रेसिडेंट एक बार बनाए हैं तो इसको सेक्रेटरी बना दे रहे हैं, इसको आज के डेट से कर दे रहे हैं, सिग्नेटरी यस कर दे रहे हैं, इसमें डेट भी डाल दे रहे हैं। डेट इसमें कौन सा डेट, मतलब सिग्नेटरी किस डेट में वो बनी है वो डाल डा, मांग रहा है तो वो डाल दे रहे हैं। ऐड इसी मेंबर हम कर दे रहे हैं। फिर से एक बार बता दे रहे हैं, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। इसी मेंबर नेम में ये जो है हमको मांगा, तो जो आपका वीओ का जो मेंबर इसमें है उस सब का लिस्ट आएगा। उस सब के लिस्ट में से जो मेंबर CLF में ऐड होगी वो उसका नाम यहाँ देना है। उसके बाद डेजिग्नेशन ऑफ CLF, उसका CLF में क्या डेजिग्नेशन है, सेक्रेटरी है, आपका प्रेसिडेंट है, ट्रेजर है, उसके बाद मेंबर है, जो भी है आप यहाँ डाल दीजिएगा। उसके बाद वो सेक्रेटरी है वो समूह में मतलब CLF में कब जुड़ी है, समूह में कब जुड़ी है वो डेट दीजिएगा। सिग्नेटरी है कि नहीं, मतलब वो भी मेंबर अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष है कि नहीं, अगर है तो यस कीजिएगा, नहीं है तो नो कीजिएगा। नो कीजिएगा तो वो डेट नहीं आएगा और सिग्नेटरी में डेट आ जाएगा कि वो किस दिन से वो भी मेंबर का सदस्य है, इसको ऐड इसी मेंबर कर लीजिएगा। ठीक है, रिजोल्यूशन कॉपी मांग रहा है, हम बाद में देंगे। देखिए इसमें अगर हमको और ऐड करना होगा तो यहाँ से और प्लस का साइन पे हम क्लिक करेंगे, ऐसे ऐसे अगर प्लस प्लस का साइन है ग्रीन कलर का, उसको क्लिक करेंगे तो मेरा ये आ जाएगा। देखिए कंफ्यूजन नहीं होना है, इस पर बहुत बारीकी से छोटा छोटा चीज़ याद रखिएगा तो बहुत आपको हेल्प होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो हम जितना चाहें उतना मेंबर हम ऐड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये हम ऐड कर लिए। हम नेक्स्ट में हम जाते हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर वगैरह मांग रहा है, अभी नहीं करने देगा। एड्रेस मांग रहा है, एड्रेस हम डाल दे रहे हैं। ठीक है, लाइन टू का कंप्लीट नहीं है मेरा ये। ठीक है, यहाँ पर हम डाल दिए। अब बैंक का डिटेल मांग रहा है, आईएफएससी नहीं डालेंगे, पहले हम बैंक का नाम डालेंगे, फिर ब्रांच डालेंगे, आईएफएससी अपने आप ले लेगा। अकाउंट नंबर डालेंगे, अकाउंट नंबर डालने बोल रहा है, अकाउंट नंबर हम लोग डाल देंगे। ठीक है, फिर अकाउंट ओपनिंग डेट मांग रहा है, फिर पासबुक का फर्स्ट पेज मांग रहा है। आप लोग जो है पासबुक का फर्स्ट पेज डाल दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद बोल रहा है इस डिफ़ॉल्ट, ये जो बैंक अकाउंट आपने डाला वो CLF का डिफ़ॉल्ट अकाउंट है या फिर CLF के पास और बैंक अकाउंट है। अगर डिफ़ॉल्ट है तो यस कीजिएगा, नहीं और नहीं है तो नो की नो कीजिएगा, मतलब डिफ़ॉल्ट है तो यस कीजिएगा, और अकाउंट है तो नो करके ऐड बैंक और बैंक ऐड कर दीजिएगा। ठीक है, यहाँ तक हो गया कंप्लीट।
ठीक है, अब यहाँ पर फ़ोन डिटेल ये हो गया, बैंक भी कर लिए, ये केवाईसी मांग रहा है। केवाईसी में मेरा टेन और पैन नंबर मांग रहा है। ठीक है, ये क्या मांग रहा है, ये हमको करना नहीं है अभी टेन पेन का। ठीक है, देखिए यहाँ पर मेरा ये बन के तैयार हो गया, ये मेरा नाम हो गया, ये मेंबर हो गया बीओ का। ठीक है, अब हम इसको चेक करते हैं कि मेरा क्या-क्या बाकी है। देखिए बेसिक डिटेल कंप्लीट नहीं है। क्यों नहीं कंप्लीट है? क्योंकि हमने रेजोल्यूशन कॉपी मांग रहा था, दिया नहीं। ठीक है, ये भी कंप्लीट नहीं है। क्यों नहीं है? कि पाँच मेंबर कम से कम चाहिए, हमने दो मेंबर ही डाला है, इसमें दो वीओ को ही ऐड किया है। आप कंप्लीट कीजिएगा। ऑफिस बैरियर मेरा दो तीन होना चाहिए, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और ट्रेजर, जिसमें कि प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी ही डाला है, ट्रेजर नहीं डाला। बाकी एड्रेस, बैंक और सिग्नेटरी यस किया है। ठीक है, आप लोग सब कंप्लीट करके यहाँ अपलोड में अपलोड कर दीजिएगा तो आपका सारा डाटा अपलोड हो जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लीज़ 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 शेयर कर दीजिएगा और लाइक का बटन दबा दीजिएगा। अगर किसी को प्रॉब्लम हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, अगर हमसे हो पाएगा तो ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। ठीक है, अगेन एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक का बटन दबा दीजिएगा। Thank you.